Welcome back to your own YouTube channel friends LevelUp Government Job preparation. तो दोस्तों आज हम डिस्कस करते हैं 1 अगस्त 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आप हमारी वीडियो की कोई भी अपडेट को मिस ना कर सकें। तो बढ़ते हैं दोस्तों आज की वीडियो की तरफ, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है यो हमारे पास आज का, वो है Who has become number one all-rounder in latest ICC test ranking? तो आपको बताना है फ्रेंड्स कि आईसीसी ने अभी टेस्ट रैंकिंग july 2020 में अनाउंस की है। तो july 2020 में जो आईसीसी की टेस्ट रैंकिंग है उसके अनुसार नंबर वन ऑलराउंडर जो है वो कौन बना है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों आपका option number B, that is Ben Stokes. तो बेन स्टोक्स अगर दोस्तों ये हैं इंग्लैंड के ऑलराउंडर, तो इन इन्होंने अभी जो है नंबर वन स्पोर्ट जो है वो हासिल किया आईसीसी की टेस्ट रैंकिंग में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अगर मैं दोस्तों आईसीसी के बारे में थोड़ा सा बात करता हूँ तो आईसीसी के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दैट इज़ इन दुबई, याद रखना है। प्रेजेंट सीईओ जो है यहाँ के दैट इज़ मनु साहनी, तो ये प्रेजेंट सीईओ हैं। इंटरिम चेयरमैन जो है दैट इज़ इमरान ख्वाजा। इनके जो चेयरमैन थे दोस्तों वो अभी स्टेप डाउन कर चुके हैं, उनका नाम था शशांक मनोहर, ठीक है। तो उन्होंने स्टेप डाउन कर दिया। तो उसके बाद जो है इंटरिम चेयरमैन जो है आईसीसी के अपॉइंट हुए इमरान ख्वाजा, जब तक कि नेक्स्ट जो है आईसीसी के इलेक्शंस नहीं हो जाते, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है Which insurance company launch crop insurance campaign बहुत ज़रूरी है for farmers in Maharashtra and Karnataka, ठीक है। तो कौन सी इंश्योरेंस कंपनी ने दोस्तों अभी क्रॉप इंश्योरेंस कैंपेन जो है वो लॉन्च किया है? उस कैंपेन का नाम ये गिवन है दोस्तों, दैट इज़ बहुत ज़रूरी है। तो ये कैंपेन का नाम है, तो ये फार्मर्स के लिए लॉन्च किया गया है महाराष्ट्र और कर्नाटका में। तो किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने ये लॉन्च किया है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों that is option number B आपका भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस। तो भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के द्वारा अभी ये कैंपेन जो है क्रॉप इंश्योरेंस कैंपेन ये लॉन्च किया गया, बहुत ज़रूरी है, तो ये आपको याद रखना है, राइट। अगर मैं दोस्तों बजाज भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस की बात करता हूँ तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ये है मुंबई में, आपको याद रखना है। सीईओ कौन है दोस्तों इसके? दैट इज़ संजीव श्रीनिवास, इसके क्या है? सीईओ हैं। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था दोस्तों, ये आपको याद रखना है। आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। Who among the following has been appointed as the private secretary to Prime Minister Narendra Modi? तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के अभी आपको बताना है कि प्राइवेट सेक्रेटरी जो है वो अपॉइंट हुए हैं, उनका नाम क्या है दोस्तों? तो उनका जो नाम है that is option number C Hardik सच सतीश चंद्र शाह उनका नाम है। तो ये नाम आपको याद रखना है, इन पर्सन को अभी जो है private secretary to the prime minister Narendra Modi appoint किया गया है, याद रखना है। बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ दोस्तों। हमारा आज का क्वेश्चन नंबर फोर्थ है Which young Indian activist has recently been nominated by the United Nation chief for the new advisory group? ठीक है, तो अभी हाल ही में भारतीय एक्टिविस्ट जो हैं उनको नॉमिनेट किया गया है यूनाइटेड नेशन चीफ के द्वारा उनके नए एडवाइजरी ग्रुप के लिए। तो आपको उनका नाम बताना है। उनका नाम है दोस्तों option number C that is Archana Soreng. ठीक है, तो अर्चना सोरेंग जी हैं जो कि यंग इंडियन एक्टिविस्ट हैं, उनको नॉमिनेट किया गया है यूनाइटेड नेशन चीफ के द्वारा for its new advisory group के लिए। ठीक है, तो ये याद रखना, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। बढ़ते हैं आज के अपने पांचवें क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो आज का पांचवा क्वेश्चन है वो है ग्रेट प्रॉफिट 14। ठीक है, तो ग्रेट प्रॉफिट 14 है दोस्तों एक मिलिट्री एक्सरसाइज। अभी आपको बताना है ये कंडक्टेड बाय विच कंट्री, कौन सी कंट्री के द्वारा ये कंडक्ट करवाई गई है। ठीक है, तो नाम क्या है एक्सरसाइज का, that is great prophet 14। ये एक मिलिट्री एक्सरसाइज है और कौन सी कंट्री के द्वारा इसको कंडक्ट करवाया गया है। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों option number B that is sorry option number C that is Iran. तो ईरान के द्वारा दोस्तों ये कंडक्ट करवाया गया है, तो इसका आपको याद रखना है। ईरान की अगर मैं बात करता हूँ, ईरान की कैपिटल है दैट इज़ तेहरान। ठीक है, तो ये इसकी कैपिटल है। करेंसी की बात करूँ तो करेंसी क्या है इसकी, ईरानियन रियाल। ईरानियन रियाल जो है that is the currency of Iran. तो ये आपको याद रखना है ईरान के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। ठीक है, चलो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं दोस्तों। Which Indian origin politician has been has recently been named the leader of the opposition for the first time in the history of Singapore? तो हिस्ट्री ऑफ सिंगापुर में दोस्तों ऐसा पहली दफ़ा हुआ है कि जो इंडियन ओरिजिन पॉलिटिशियन है उनको दोस्तों लीडर ऑफ ऑपोजिशन जो है वो नामित किया गया है वहाँ पे सिंगापुर में। तो आपको दोस्तों उनका जो है नाम बताना है। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों प्रीतम सिंह। तो प्रीतम सिंह जो है इनका सही उत्तर होगा दोस्तों, ये भारतीय ओरिजिन पॉलिटिशियन है जिनको लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जो है नामित किया गया है first time history of Singapore में। राइट, बढ़ते हैं दोस्तों आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो आज का क्वेश्चन नंबर सेवन है, ये आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपको याद रखना है। Who release the e book. देखो ई बुक जो अभी रिलीज हुई है जिसका टाइटल ये गिवन है दोस्तों, standard treatment guidelines for the management of substances use disorders and behaviour addictions. तो ये उस ई बुक का टाइटल है दोस्तों, standard treatment guidelines for the management of substance use disorders and behaviour addictions. तो ये अभी ई बुक जो है रिलीज़ की गई है, तो आपको बताना है ये जो ई बुक है ये किन के द्वारा दोस्तों ये ई बुक जो है वो रिलीज़ करवाई गई है। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आपका डॉक्टर हर्षवर्धन। तो हर्षवर्धन जी के द्वारा हाल ही में ये दोस्तों ये ई बुक जो है जिसका नाम है standard treatment guidelines for the management of substance use disorders and behaviour addiction, इसको रिलीज़ किया गया है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं दोस्तों आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तरफ हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है पद्मश्री अवार्ड सोनम Tsering Lepcha passed away. ठीक है, तो पद्मश्री अवार्ड जिनका नाम है सोनम सिरिंग लेप्चा, उनकी अभी रिसेंटली देहांत हो गया दोस्तों। तो आपको बताना है कि वो कौन सी फील्ड से जो थे वो रिलेटेड थे। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों option number E, that is music. वो एक फोक म्यूजिशियन थे, राइट, फोक म्यूजिशियन थे और वो म्यूजिक से जो थे वो रिलेट करते थे, रिलेटेड थे वो। तो ये आपको याद रखना है, उनका अभी हाल ही में निधन हो गया है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट है। Which company has collaborated with Fiserv I N C for digital transformation. तो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए हाल ही में दोस्तों किस कंपनी ने जो है कोलोबरेट किया है, किसके साथ, फिसर्व आई एन सी के साथ कोलोबरेट किया है। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों आपका option number D, that is B O B financial solution limited. ठीक है, तो इसने अभी हाल ही में फिसर्व के साथ जो है कोलैबोरेशन किया। B O B financial solution limited की अगर मैं बात करता हूँ तो इसको कब स्थापित, कब फाउंड किया गया था, दैट इज़ इन 1994 इसको फाउंड किया गया था। और इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है, that is bank of Baroda. ठीक है, तो बैंक ऑफ बड़ौदा क्या है, इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, question number tenth, who have been appointed as the sports deputy director of Haryana. तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि अभी रिसेंटली जो है sports deputy director of Haryana जो है वो अपॉइंट किए गए हैं, तो उनको आपका नाम बताना है दोस्तों। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों option number D, that is both A and B, मतलब बबीता फोगाट और कविता देवी, ये दोनों को अभी रिसेंटली जो है नॉमिनेट किया गया है, तो ये आपको याद रखना है। बबीता फोगाट जो है दैट इज़ ये रेसलिंग से रिलेट करती हैं, रेसलिंग से हैं, और कविता दी आगे बात करूँ तो ये कबड्डी से हैं। ठीक है, ये आपको याद रखना है। ये दोनों को अभी क्या किया गया है, डिप्टी डायरेक्टर जो है sports deputy director of Haryana इनको अपॉइंट किया गया है। ठीक है, चलो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ चलते हैं दोस्तों। S N Rajeshwari has been appointed as the C M D of which insurance company. तो एस एन श्री, राजेश्वरी जो है इनको रिसेंटली अभी हाल ही में अपॉइंट किया गया है chairman cum managing director of which insurance company. ये पूछा गया कि कौन सी इंश्योरेंस कंपनी का इनको हाल ही में चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों आपका option number A, that is Oriental Insurance Company. ठीक है, तो ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी में हाल ही में एस एन राजेश्वरी जी को चेयरमैन कम मैनेजिंग डायरेक्टर जो है वो अपॉइंट किया गया। अगर मैं इसके स्टार्टिंग पॉइंट देखूँ थोड़ा सा तो इसका हेडक्वार्टर आपको याद रखना है ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी का, वो कहाँ पे है, that is in New Delhi, right. New Delhi इसका क्या है, सही उत्तर है। तो दोस्तों अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो अगर आप अपने जुलाई मंथ के जो Current Affairs हैं उनको कवर अप करना चाहते हैं तो आप हमारी वीडियो जो है मंथली करंट अफेयर की जुलाई मंथ की वो आ चुकी है, तो आप उसको रेफर कर सकते हो। ठीक है, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ चलते हैं दोस्तों। Which renowned Indian writers one fortieth birth anniversary was observed on July thirty one. तो कौन से जो मतलब अभी हमारे इंडियन राइटर थे जिनका एक सौ चालीसवां वर्षगांठ जो है वो बर्थ एनिवर्सरी जो है वो मनाई गई थर्टी फर्स्ट july 2020 को। तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो होगा आपका option number A, that is Munshi Premchand. ठीक है, तो मुंशी प्रेमचंद जी का हाल ही में दोस्तों 140वां बर्थ एनिवर्सरी जो है वो मनाई गई है, तो ये आपको याद रखना और ये इंपॉर्टेंट है। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who represented India at the sixth BRICS Environment Minister meeting? ठीक है, तो सिक्स इन्वायरमेंट अभी जो ब्रिक्स की मीटिंग हुई है वो हुई है, तो भारत को किसने रिप्रेजेंट किया है वहाँ पे, तो ये आपको बताना है दोस्तों। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों आपका option number B, that is Prakash Javadekar. सही उत्तर क्या होगा दोस्तों इसका? प्रकाश जावड़ेकर इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which nation has released its first list of verified news portal? तो कौन से नेशन ने दोस्तों अपना जो है लिस्ट जो है वो तैयार की है फॉर वेरीफाइड न्यूज़ पोर्टल्स के लिए? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों आपका option number A, that is Nepal. तो नेपाल ने अभी दोस्तों एक वेरीफाइड जो है न्यूज़ पोर्टल की एक लिस्ट जो है उसको रिलीज़ किया है, तो ये आपको याद रखना है। नेपाल के बारे में बात करूँ तो capital that is Kathmandu, currency क्या है दैट इज़ नेपाली रुपया, और सीएम कौन है यहाँ पे? के पी शर्मा ओली यहाँ के क्या है सीएम है, ये आपको याद रखना है। आज का लास्ट क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिफ्थ फेज जो है वंदे भारत मिशन का वो स्टार्ट हो गया, हो रहा है दोस्तों, तो आपको बताना है वो कब से स्टार्ट हो रहा है। तो इसका सही उत्तर होगा option number A first August से। अब ये वंदे भारत मिशन है क्या दोस्तों, इसके बारे में आपको बता देता हूँ। देखो फर्स्ट अगस्त से तो ये मिशन जो है पांचवा फेज इसका स्टार्ट होने जा रहा है। इसमें दोस्तों सेवन नाइन्टी टू जो फ़्लाइट्स हैं वो ऑपरेट करेंगी, जो इसमें से हंड्रेड जो हैं वो डोमेस्टिक फ़्लाइट्स होंगी और सिक्स नाइन्टी टू जो होगी वो इंटरनेशनल फ़्लाइट्स होंगी। इनको स्केड्यूल कर दिया गया है, ठीक है। अभी जो है मतलब भारत ने क्या किया कि मतलब अलग-अलग कंट्रीज़ से जो है मतलब एक लाख थर्टी थाउजेंड जो इंडियंस हैं बाहर अब्रोड में, उनको जो है वहाँ से लेके आना है। तो इसलिए ये फिफ्थ फेज़ जो वंदे भारत का है ये मतलब उन्होंने स्टार्ट किया है। इसमें दोस्तों अलग-अलग हमारी इंटरनेशनल फ़्लाइट्स जो हैं ट्वेंटी वन डिफरेंट एयरपोर्ट से जो हैं वो जाएंगी, ठीक है, और जितने भी भारतीय बाहर हैं फॉरेन में उनको लेके आएगी, ठीक है। तो ये था वंदे भारत मिशन का फिफ्थ फेज़, ये आपको याद रखना है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ आप क्या करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करेंगे, राइट। कोई सुजेशन होगा तो कमेंट में लीव कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद अगर आप चैनल पर नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, राइट, और साथ में बेल आइकन होगा राइट साइड में, उसको भी प्रेस ज़रूर करें। चलो ठीक है दोस्तों, thank you, thanks for watching and have a nice day.